हेलो स्टूडेंट्स, कैसे हैं आप सब लोग। आज आपकी इंग्लिश की अगली ऑनलाइन क्लास है और इंग्लिश में अपन ने गोल्डन रेस चैप्टर के, सॉरी गोल्डन रेस बुक के अपन ने शुरुआती तीन चैप्टर और दो पोएम पढ़ लिए, ठीक है। और आपकी टोटल इंग्लिश की दो बुक है, तो अपन इंग्लिश की सेकंड बुक रिजोल्यूशन जिसका नाम है उसका फर्स्ट चैप्टर आज अपन पढ़ेंगे, ठीक है। तो दो बुक्स हैं, तो फॉर ए चेंज आज अपन सेकंड बुक का फर्स्ट चैप्टर पढ़ेंगे। तो ये है आपकी पहली second book resolution, English book second. चलिए, तो ये है हमारा chapter number one, the thief's story, ठीक है। पहले अपन इस स्टोरी का थोड़ा ओवरव्यू अबाउट द टेक्स्ट पढ़ लेते हैं। This story has a simple plot with an important message. ये एक सिंपल सी कहानी जिसमें एक ज़रूरी इंपॉर्टेंट संदेश दिया गया है। The young boy Hari Singh came to live with Anil in hope of making a theft. एक छोटा सा बच्चा, ये यंग बॉय, एक लड़का, जवान सा लड़का हरी सिंह अनिल के पास जाता है इस उम्मीद में कि वो वहाँ से कुछ चुरा कर लाएगा। Being a good fellow Anil wants to teach Hari Singh how to read and write. और रिटर्न में लेकिन अनिल एक अच्छा इंसान है, जब हरी उसके पास आता है तो वो उसे पढ़ना और लिखना सिखाना चाहता है क्योंकि उसे पढ़ना लिखना नहीं आता। Gradually Anil develops trust in Hari Singh और धीरे धीरे अनिल को पूर्ण विश्वास हो जाता है हरी सिंह पे। After stealing money from Anil, Hari Singh tries to go away forever but some inner voice stops him doing so. और पैसा चुराने के बाद, अनिल का पैसा चुराने के बाद जब हरी सिंह भाग जाता है तो भागते टाइम उसके अंदर से एक आवाज़ आती है जो उसे रोक देती है भागने से। Thus Anil who was diverted from right path realised his mistake. और अनिल जो कि चोरी के रास्ते पर निकल गया, चोर बन गया, वो उसे अपनी मिस्टेक रियलाइज़ होता है और वो अपनी चोरी करने की आदत को छोड़ देता है और एक अच्छा इंसान बन जाता है, ठीक है। तो ये कहानी है पूरी ओवरव्यू। तो अपन अब स्टोरी पढ़ना स्टार्ट करते हैं। The thieves story यानी चोर की कहानी, थीफ यानी चोर। It was still a thief when I met Anil and though I was only fifteen. Sorry, I was still a thief. मैं तब भी चोर था जब मैं अनिल से मिला था, यद्यपि मैं उस टाइम पे पंद्रह वर्ष का ही था, यानी मैं पंद्रह वर्ष का था जब मैं अनिल से मिला और तब मैं एक चोर था। I was an experienced and fairly successful hand, और मैं काफ़ी अनुभवी चोर था, यानी मैंने काफ़ी चोरियाँ कर रखी थी और फेयरली सक्सेसफुल हैंड यानी मैं चोरी करने में बहुत सक्षम था, मैं बहुत कई बिल्कुल भी पकड़ा नहीं जाता था, यानी मैं बहुत, मतलब वो खुद की तारीफ़ कर रहा है कि मैं बहुत एक अच्छा चोर था। Anil was watching a wrestling match when I approached him. जब मैं पहली बार अनिल से मिला तब अनिल एक रेसलिंग यानी कुश्ती का मैच देख रहा था जब मैं उसके पास गया। He was about twenty five, वो लगभग पच्चीस वर्ष का था। अ टॉल लीन फेलो, एक लंबा पतला सा इंसान। And he looked easy going, और वो एकदम दिखने में सिंपल लग रहा था, एकदम शांत स्वभाव का लग रहा था।
Kind and simple enough for my purpose और मुझे लग रहा था कि मेरा जो पर्पस है, यानी उसके पास जाकर उससे कुछ चुराने का, ठीक है तो वो पर्पस आसानी से हो जाएगा क्योंकि वो देखने में ऐसा लग रहा था कि भोला वाला सा व्यक्ति लग रहा था। I was sure I would be able to win the young man's confidence और मैं, मुझे पूर्णतः विश्वास था कि मैं उस यंग मैन यानी अनिल का कॉन्फिडेंस जीत पाऊँगा और कॉन्फिडेंस जीतने के बाद उससे फिर कुछ चुरा पाऊँगा। You look a bit of wrestler yourself I said a little flattery helps in making friends तुम भी खुद थोड़े से एक रेसलर लगते हो, यानी तुम भी एक पहलवान की तरह लगते हो, मैंने अनिल से कहा। और मेरे माइंड में था कि भाई थोड़ा सा मैं अगर उसकी बड़ाई करूँगा, चापलूसी करूँगा तो उससे फिर मैं आराम से उसका दोस्त बन जाऊँगा, ठीक है? तो ये उसका था कि भाई अपन जिससे भी अगर अपन को चुराना है, पहले उसका दोस्त बनो और दोस्त बनने के लिए उसके लिए थोड़ी सी चापलूसी करो। तो उसने कहा कि तुम भी पहलवान जैसे लगते हो, यानी उसकी तारीफ़ की और तारीफ़ करते हुए कहा कि तुम भी पहलवान जैसे लग रहे हो। So do you he replied which put me off for a moment because at that time I was rather thin तुम भी एक रेसलर जैसे ही लगते हो, तुम्हारी बॉडी भी रेसलर जैसी ही है, पहलवान जैसी है, ये रिप्लाई दिया अनिल ने। जिससे मुझे थोड़ा अजीब सा लगा पुट मी ऑफ़ मतलब फॉर ए मोमेंट एक क्षण के लिए अजीब सा लगा, क्योंकि उस टाइम पे जब मैं पंद्रह वर्ष का ही था, उस टाइम पे काफ़ी दुबला पतला था और किसी भी एंगल से रेसलर लगता ही नहीं था। Well I said modestly I do wrestle a bit और फिर मैंने विनम्रता से उसे जवाब दिया कि जब उसने कहा कि तुम भी रेसलर जैसे लगते हो तो मैंने कहा I do wrestle a bit मैं थोड़ी बहुत कुश्ती करता हूँ। किसने कहा? हरी सिंह ने। हरी सिंह है इस पूरी चैप्टर में कहने वाला। आई कौन है? हरी सिंह है है ना? और किससे बात कर रहा है? अनिल से। What is your name Hari Singh I lied और उसने पूछा मुझसे, तुम्हारा नाम क्या है? तो मैंने झूठ बोलकर कहा, हरी सिंह है नाम मेरा। I took a new name every month मैं हर महीने अपना नाम बदलता हूँ। That keep me ahead of the police and my former employers जिससे मुझे पुलिस से बचने में और मेरे जो पुराने लोग हैं जहाँ मैंने चोरियाँ की हैं, उनसे बचने में मेरी मदद रहती है। यानी मैं आसानी से पकड़ा नहीं जाता बार बार नाम बदलता हूँ तो। After this introduction, Anil talked about the well oiled wrestlers who were grunting, lifting, and throwing each other about. I didn't have much to say. Anil walked away. I followed casually. और फिर इस इंट्रोडक्शन के बाद अनिल ने मुझसे रेसलर्स के बारे में वेल ऑयल्ड यानी जो वो कुश्ती कर रहे थे पहलवान जिनके शरीर पे तेल लगा हुआ था अच्छे से, जो कि एक दूसरे से लड़ रहे थे, लिफ्ट उठा रहे थे, एक दूसरे को फेंक रहे थे, उसके बारे में बातचीत करने लगे। मेरे पास ज़्यादा कुछ कहने के लिए नहीं था क्योंकि मैं एक चोर था और मुझे रेसलिंग के बारे में ज़्यादा नॉलेज नहीं था।
जबकि मैंने झूठ बोल दिया था कि मैं भी रेसलिंग थोड़ा बहुत करता हूँ। अनिल वॉक्ड अवे, अनिल फिर वहाँ से जाने लगा और मैं भी उसको कैजुअली नॉर्मली उसको फॉलो करने लगा। हेलो अगेन he said, और उसने मुझे वापस कहा कि हेलो, ठीक है। I gave him my most appealing smile, मैंने बिल्कुल एकदम लुभावने तरीके की स्माइल दी, जैसे एकदम प्यारी सी क्यूट सी smile the. I want to work for you, मैं तुम्हारे लिए काम करना चाहता हूँ, I said. तो हरी सिंह ने कहा बिल्कुल स्माइल करते हुए, एकदम लुभावनी स्माइल करते हुए कहा कि मैं तुम्हारे लिए काम करना चाहता हूँ। But I can't pay you, लेकिन मैं तुम्हें पे नहीं कर सकता। ये जवाब किसने दिया? अनिल ने। भाई मेरे पास कोई पैसा नहीं है जो तुम्हें काम पे रखूँ और तुम्हें पैसा दूँ। I thought that over for a minute, perhaps I had misjudged my man. I asked can you feed me. और मैंने कुछ क्षण के लिए सोचा और फिर माइंड में आया कि कहीं मैंने कोई गलत इंसान तो नहीं पकड़ लिया, यानी ऐसा इंसान जिनके पास पैसा ही नहीं है तो मैं चोरी क्या करूँगा। तो यानी मैंने मिसजज कर लिया, यानी कोई गलत इंसान की तरफ जा रहा हूँ मैं, अनिल वो है ही नहीं जिसके पास पैसा है मैं चुरा सकूँ। Can you feed me, लेकिन फिर मैंने पूछा क्या तुम मुझे भोजन खिला सकते हो काम के बदले में। Can you cook, तो उस अनिल ने पूछा क्या तुम भोजन पका सकते हो। I can cook, I lied again, हाँ मैं भोजन पका सकता हूँ। मैंने फिर झूठ बोल दिया, हरी सिंह ने फिर झूठ बोल दिया क्योंकि उसे उसका नौकर बनना था, उसके पास रहना था ताकि तभी चोरी कर पाता वो। If you can cook this may then maybe I can feed you, अगर तुम मेरे लिए खाना पका दोगे, मेरे लिए मतलब मेरे खाना पकाने वाले बन जाओगे तो मैं फिर तुम्हें बदले में खाना दे दूंगा। ये कहा अनिल ने हरी सिंह को। He took me to his room over the sweet shop and told me I could sleep on the balcony. वो उसका एक रूम था, एक मिठाइयों की दुकान के ऊपर एक रूम था, वहाँ पर लेकर गया और मुझे कहा कि मैं बालकनी में सो सकता हूँ। But the meal I cooked that night must have been a terrible because Anil gave it to stray dog and told me to be off. लेकिन उस दिन जो मैंने पहली बार उसके लिए खाना बनाया वो बिल्कुल बहुत बकवास रहा होगा क्योंकि अनिल ने वो खाना खाया नहीं, कुत्ते को डाल दिया और मुझे जाने के लिए कहा। But I just hung around, लेकिन मैं वहीं रहा, मैं हिल गया नहीं वहाँ से। Smiling in my most appealing way, और उसी तरीके से लुभावने तरीके से उसकी तरफ स्माइल करता रहा। And he couldn't help laughing, और वो कुछ नहीं कर पाया और फिर मेरी तरफ देखकर हंसने लगा। कौन? Anil. Later he patted me on my head and said never mind, he had teach me to cook. और बाद में उसने मेरे सर पे हाथ रखा, पीछे सर थपथपाया और कहा चिंता मत करो, मैं तुम्हें सिखाऊंगा कैसे भोजन पकाते हैं। He also thought me, taught me to write my name and said he would soon teach me to write whole sentences and to add numbers. और उसने मुझे मेरा नाम लिखना भी सिखाया और ये भी कहा कि धीरे धीरे वो मुझे पूरे वाक्य लिखना भी सिखाएगा और नंबर्स को जोड़ना भी सिखाएगा। I was grateful, मैं काफ़ी धन्यवाद देना चाहता था उसका, मैं काफ़ी आभारी था उसका। I knew that once I could write like an educated man there would be no limit what I could achieve. और मुझे पता था कि अगर मैं एक पढ़े लिखे इंसान की तरह मुझे लिखना पढ़ना आ गया तो फिर मेरी चोरी करने की एबिलिटी में और चार चाँद लग जाएँगे और मैं और बड़ी बड़ी चोरियाँ कर पाऊँगा। और मतलब एक लिमिट ही नहीं थी कि मैं क्या क्या अचीव कर सकता हूँ। यानी कि वो पढ़ने लिखने की बात को भी अपनी चोरी से जोड़ रहा था और उसे चोरी में काम में लेने की ही सो रहा, सोच रहा था। It was quite pleasant working for Anil. Anil के लिए काम करना काफ़ी सुखद रहा। I made the tea in the morning and then would take my time buying the day's supplies usually making a profit of about a rupee rupee a day. मैं सुबह उसके लिए चाय बनाता, उसके बाद दिन में मेरा टाइम बाज़ार में जाकर सामान लाने में बीत जाता, जहाँ पर मैं लगभग एक या दो रुपये बचा कर लाता। यानी अनिल को हिसाब अलग बताता और उसमें से एक दो रुपये मेरे लिए चुरा लेता, बचा लेता। I think he knew I made little money this way but he did not seem to mind. और मुझे ऐसा लगता था कि मानो उसे पता हो कि मैं थोड़े बहुत रुपए जो वो सामान लाने के लिए देता उसमें से बचाकर चुरा लेता हूँ, लेकिन वो उसे नज़रअंदाज कर देता। Anil made money by fits and start. Anil irregularly पैसे कमाता था, रेगुलर पैसे नहीं, इनकम नहीं थी उसकी। फिट्स एंड स्टार्ट मतलब इरेगुलरी, इरेगुलरली यानी रेगुलर ना हो, रुक रुक कर उसे पैसा मिलता था। He would borrow one week lend next week. वो एक दिन कमाता, एक हफ्ते कमाता था और अगले हफ्ते उसे खर्च करता था। He kept worrying about his next cheque but as soon as it arrived he would go out and celebrate. उसे हमेशा अपने आने वाले चेक, आने वाले पैसे की चिंता रहती थी और जैसे वो पैसा आ जाता वो बाहर जाता और सेलिब्रेट करता। यानी कि अनिल ऐसा जिंदा दिल इंसान था जो प्रेजेंट में जीता था, ज़्यादा फ्यूचर के बारे में नहीं सोचता था। It seems he wrote for magazines a queer way to make a living. और ऐसा लगता था मानो उसका जैसे वो काम करता था, वो एक राइटर था और वो मैगजीन्स के लिए लिखता था, यानी मैगजीन में छपने वाली किताबें जो होती है ना, जो मैगजीन्स के लिए लिखता था, जो कि एक स्ट्रेंज विचित्र तरीका है जीविका कमाने का, क्योंकि आजकल ज़्यादातर राइटर होते नहीं है, सब अलग कोई शॉप में काम करता है, कोई बिजनेस करता है, लेकिन उसका जो कमाने का तरीका एक विचित्र तरीका था, यानी मैगजीन में लिखकर जो भी पैसा मिले उससे कमाना। तो बच्चों पहला पार्ट अपना यहीं तक था, ठीक है। अब इसके आगे अपन सेकंड क्लास में पढ़ेंगे। मुझे उम्मीद है आपको यहाँ तक समझ में आया होगा। आपको जो आपकी बुक से आप पूरा चैप्टर पढ़ के रखें, आगे वाला पार्ट भी पढ़ें और देखें कैसे वो अनिल के घर से हरी चुराएगा और कैसे फिर उसे मन में एक ऐसे आएगा गलत ख्याल कि मैं गलत कर रहा हूँ और कैसे वो ठीक हो जाएगा। ये सारा कहानी आगे पार्ट में आएगा, तो आप उसको पढ़ के रखें और वेट करें सेकंड पार्ट का, और तब तक रेगुलरली पढ़ते रहें। तो आज के लिए इतना ही। Thank you, have a nice day.